नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? आशा है आप लोग सही होंगे। मैं Rajesh Kumar unique target channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। साथियों, अभी आपने कल जो CTET एग्ज़ाम दिया है, मुझे आशा है कि आप लोगों का पेपर, क्योंकि आपने बहुत मेहनत की तो अच्छे ढंग से गया होगा। तो पेपर की सीरीज़ में आज हम EVS का पेपर देखेंगे कि किस तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं। पर्यावरणीय अध्ययन EVS, और इसका जो पहला क्वेश्चन है आप देख रहे हैं, EVS में मानचित्रण कौशल नंबर एक रिकॉर्डिंग कौशल को विकसित करता है, स्थानों की सापेक्ष स्थिति की समझ को विकसित करता है, लैंडस्केप खींचने के कौशल को विकसित करता है, या पूर्वानुमान और गणना के कौशल को विकसित करता है। तो इसका जो राइट आंसर होना चाहिए दो, मेरे हिसाब से स्थानों की सापेक्ष स्थिति को समझने को विकसित करता है, ये होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा पाँच के समयन आमतौर पर अपना दिया हुआ कक्षा का कार्य नहीं करते, मुद्दे को हल करने का सबसे अच्छा उपाय हो सकता है। मतलब कोई बच्चा जो है होमवर्क नहीं करता है तो उसके मुद्दे को हल करने का सबसे अच्छा उपाय क्या हो सकता है? माता पिता से बात करें और उन्हें सलाह दें, उसे वैकल्पिक और आसान गृह कार्य दें, उसकी कठिनाइयों का पता लगाने और उसके अनुसार कक्षा कार्य को समायोजित करने के लिए उससे बात करें, या किसी दूसरे बच्चे को उसकी कक्षा के कार्य को पूरा करने में मदद करें। तो मेरे हिसाब से इसमें जो सबसे सही आंसर होगा वो होगा सी थ्री, उसकी कठिनाई का पता लगाने और उसके अनुसार कक्षा कार्य को समायोजित करने के लिए उससे बात करें, ये सबसे उचित जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्कान ने परिवहन में डीजल वाहनों का उपयोग निषिद्ध होना चाहिए विषय पर एक वाद विवाद का आयोजन किया। मुस्कान के द्वारा इस विषय पर कक्षा में वाद विवाद के आयोजन का क्या उद्देश्य है? वह आधुनिक वाहनों के उपयोग के लाभों पर छात्रों को संवेदनशील बनाना चाहती है, या दूसरा है यह इस मुद्दे पर छात्रों को कई दृष्टिकोणों की सराहना करने में मदद करता है। तीसरा, वह पूरी तरह से परिवहन में डीजल वाहनों पर प्रतिबंध लगाने की आवश्यकता पर छात्रों को संवेदनशील बनाना चाहती है। ये छात्रों के विचारों को जानने और उन्हें सही करने में मदद करेगा। तो साथियों, मुझे लगता है कि इसका सही आंसर फोर होना चाहिए मेरे हिसाब से, ये काफ़ी सटीक लग रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ हजार साल पहले भारत में तालाबों के निर्माण के अलबरूनी अलबरूनी के अवलोकन के आधार पर कक्षा पाँच के EVS के पाठ्य पुस्तक में एक अनुच्छेद है, इस अनुच्छेद को शामिल करने का उद्देश्य होगा।
नंबर एक, ये इतिहास के स्रोतों की पहचान करने में शिक्षार्थियों की मदद करता है, बिल्कुल सही है। ये शिक्षार्थियों को उनके अवलोकन की रिकॉर्डिंग में सुधार करने में मदद करता है, गलत है। ये शिक्षार्थियों को कुछ हजार साल पहले भारत में मौजूद तकनीकी की सराहना करने में मदद करता है। ये शिक्षार्थियों को इतिहास में साक्ष्य की भूमिका की सराहना करता है। तो इसमें से बी हटा देंगे तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो है फोर, ए, सी और डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, EVS की प्रकृति एकीकृत प्रकृति सहायक है। EVS की इंटीग्रेटेड नेचर, एकीकृत प्रकृति सहायक है। नंबर एक, शिक्षार्थी केंद्रित उपागम का पालन करने में और संकल्पनाओं की अधिक संख्या का परिचय देने में, दी गई सूचना और विवरणों के से सीखने में, पाठ्यचर्या के भार को कम करने और विशिष्ट प्रकरणों को पेश करने में, पाठ्यचर्या के भार को कम करने और शिक्षार्थियों को सार्थकतापूर्ण सीखने में। तो मुझे लगता है कि इसका जो सही जवाब है वो सी होना चाहिए, पाठ्यचर्या के भार को कम करने और विशिष्ट प्रकरणों को पेश करने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या EVS में आकलन का एक व्यापक संकेतन नहीं है? व्यापक संकेतन जो नहीं है, समानता के प्रति सरोकार, अवधारणा मानचित्रण, तीसरा सहयोग है और चौथा है न्याय के प्रति सरोकार। तो साथ ही उसका जो राइट आंसर होगा वो होगा टू, अवधारणा मानचित्रण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन में प्रश्न करने को एक युक्ति के रूप में प्रयोग उपयोग किया जाता है। पर्यावरण अध्ययन में प्रश्न करने को एक युक्ति के रूप में प्रयोग किया जाता है। नियमों के पालन को बढ़ावा देने के लिए, कक्षा कक्ष में जिज्ञासा को बढ़ाने के लिए, अनुशासन को बनाए रखने के लिए या ध्यान खींचने के लिए। तो इसका जो सही जवाब है वो है बी दो, कक्षा कक्ष में जिज्ञासा को बढ़ाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपनी कक्षा में पचास से अधिक छात्रों के साथ वाणी उन्हें एक ऐसी गतिविधि में जोड़ना चाहती है जिसमें सीखने को बढ़ाने के लिए अधिकतम संख्या में इंद्रियाँ शामिल हो। निम्न में से कौन सा क्रियाकलाप उपरोक्त कार्य के लिए ठीक होगा? उचित ए ए वी साधन के लिए स्मार्ट कक्षा कक्ष का उपयोग करना, नज़दीक स्थान के लिए क्षेत्र भ्रमण का आयोजन करना, कौशलों के लिए कौशलों के प्रदर्शन के लिए समुदाय से संदर्भ व्यक्तियों को आमंत्रित करना या समूह चर्चा को प्रोत्साहित करना। तो साथ ही मुझे लगता है कि इसका सटीक जवाब होना चाहिए टू, नज़दीक स्थान के लिए क्षेत्र भ्रमण का आयोजन करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इकरा अपने शिक्षार्थियों को EVS में समाचार पत्रों और पत्रिकाओं को पढ़ने के लिए क्यों प्रोत्साहित करती है? क्योंकि नंबर एक, ये शिक्षार्थियों को स्वतंत्र बनाने में सहायता करते हैं, ये शिक्षार्थियों को प्रतिस्पर्धी बनाते हैं, ये मनोरंजक साधन उपलब्ध, ये मनोरंजक संसाधन उपलब्ध हैं, ये शिक्षार्थियों को उनके अपने संसार से जुड़ने में सहायता करते हैं। तो डी चौथा हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ये शिक्षार्थियों के उनको अपने संसार से जुड़ने में सहायता करते हैं, तो ये राइट आंसर होना चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे साथियों, नीचे दिए गए कौन से एक राज्य में तोरांग का अर्थ जंगल है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है नंबर दो, झारखंड। झारखंड इसका राइट आंसर है, झारखंड राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका घर एक्स पर स्थित है तथा आपका विद्यालय वाई पर स्थित है। यदि आपका विद्यालय ठीक सामने है परंतु बीच में व्यस्त रोज राजमार्ग होने के कारण आप सीधे नहीं जा सकते हैं, अतः पहले आप ठीक दक्षिण में 125 मीटर दूर जाते हैं, फिर ठीक पूरब में 100 मीटर लंबा सुरंग पथ पार करते हैं और अंत में आप ठीक उत्तर में 125 मीटर दूरी पर वाई पर अपने विद्यालय पहुंच, पहुंचते हैं। तो वाई पर विद्यालय के सापेक्ष एक्स पर आपका घर कहाँ स्थित होगा? हम्म, तो साथियों कुछ इस तरह से देखेंगे, इस तरह से बोलना है, मान लिया बात कोई एक्स और वहाँ से यहाँ से नीचे 125 दक्षिण की ओर जाएगा, फिर 100 मीटर पूरब की ओर जाएगा, फिर 125 मीटर बोल रहा है कि उत्तर की ओर जाएगा। तो लगभग जो इसका जो आंसर है, इस तरह से जो इसका आंसर बन रहा है वो है 100 मीटर, 100 मीटर ठीक पश्चिम की ओर। ये फर्स्ट वाला इसका आंसर होना चाहिए, 100 मीटर ठीक पश्चिम की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, आज हम मिर्ची के बिना भोजन की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं, इसे व्यापारी हमारे देश में लाए। तो ये कहाँ से लाए थे व्यापारी? ये लाए थे नंबर एक दक्षिण अमेरिका से। पहला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कोई लड़का नागर कोइल से मड़गांव जाने के लिए 4 जून 2020 को किसी रेलगाड़ी में सवार हुआ। ये रेलगाड़ी बाईस तीस साढ़े दस बजे से नागरकोइल से चली और 6 जून 2020 को साढ़े चार बजे मड़गांव पहुंची। यदि इस समय अंतराल में रेलगाड़ी ने 1145 किलोमीटर की दूरी तय की तो रेलगाड़ी की औसत चाल क्या थी? तो साथियों हम जानते हैं, हम यहाँ पर, यहाँ पर आप चाल बराबर, चाल बराबर दूरी बटे समय, चाल बराबर दूरी बटे समय का फॉर्मूला लगाएंगे तो ये सवाल आपका हल हो जाएगा और इसका जो आंसर आएगा वो आएगा नंबर फोर, अड़तीस दशमलव पाँच kilometre per hour. Next question, नीचे दिया गया कौन सा कथन मधुमक्खियों और छत्तों के विषय में सही नहीं है? क्वेश्चन को ध्यान से देखें, सही नहीं है जो सही नहीं है। नंबर एक, छत्ते में बहुत सारी काम करने वाली मक्खियां होती हैं। छत्ते में केवल कुछ नर मक्खियां होती है। प्रत्येक छत्ते में एक रानी मक्खी होती है जो अंडे देती है। नर मक्खियां छत्तों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होती है। तो चौथा वाला हमारा यहाँ पर आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये उपयुक्त नहीं है। ये वाला नर मक्खियाँ छत्तों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होती है, तो ये वाला जो हमारा विषय है ये सही नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हमारे देश का संविधान निम्नलिखित में से किसके नेतृत्व में बनाया गया था? डॉक्टर भीमराव बाबा साहेब अंबेडकर, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, मोहनदास करमचंद गांधी या सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो इसका जो राइट आंसर है वो है फोर्थ, डॉक्टर भीमराव बाबा साहेब अंबेडकर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पौधों के लिए किए जाने वाले नीचे दिए गए कार्यों पर विचार कीजिए और इसमें जड़ों के कार्य दिए गए। नंबर एक, पौधे को सहारा देना, ह्यूमस प्रदान करना, बी वाला गलत हो जाएगा। भोजन संचित या भंडारण करना, पानी और खनिजों को अवशोषित करना। तो बी वाला हमारा जो है ऑप्शन गलत हो जाता है। तो अब हम कूट में यहाँ नीचे देख रहे हैं बी सी डी, जिसमें बी है उसे गलत कर देंगे, ये तो हो ही नहीं सकता, ये भी नहीं हो सकता, इसलिए हमारा ए सी डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत संघ का प्रदेश संघ शासित प्रदेश नहीं है? भारत संघ का जो संघ शासित प्रदेश नहीं है, मणिपुर, चंडीगढ़, लद्दाख, जम्मू कश्मीर। बहुत ही इजी सवाल है, तो मणिपुर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये हमारा संघ शासित प्रदेश नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन से कच्चे तेल पेट्रोलियम के उत्पादक हैं? तो इसका जो राइट आंसर होगा थ्री होना चाहिए, बॉम्बे हाई तथा पश्चिम बंगाल। बॉम्बे हाई तथा पश्चिम बंगाल इसका राइट आंसर होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न निम्नलिखित में से पक्षियों का वह समूह चुनिए जिसका प्रत्येक सदस्य हमारी तुलना में चार गुना अधिक दूरी वस्तुओं को स्पष्ट देख सकता है। कौवा, चील, बुलबुल, बाज, चील, गिद्ध। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा टू, बाज, चील और गिद्ध। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पोचमपल्ली भारत के दक्षिण राज्य का एक कस्बा है जो सुंदरता के डिजाइन की गई चमकदार रंगों की पोचमपल्ली साड़ियों, विशेष प्रकार की बुनाई जिसे भी पोचम जिसे भी पोचमपल्ली ही कहते हैं, के लिए प्रसिद्ध है। ये कस्बा किस राज्य का भाग है? तो ये कस्बा जो है तेलंगाना का भाग है। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा, पहले इसका जवाब सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से खाद्य पदार्थों के समूह को चुने जिसके प्रत्येक सदस्य में लोह तत्व प्रचुर मात्रा में होता है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिए हुए हैं उनमें ज़्यादा सटीक मुझे गुड़, आंवला और सॉरी ये नहीं, आंवला, पालक और गुड़ होना चाहिए। आंवला, पालक और गुड़ इसका राइट आंसर होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किसने मटर के पौधों के साथ प्रयोग किए और ये पाया कि मटर के पौधे में कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जो जोड़ों में पाए जाते हैं, जैसे चिकने या खुरदरे, लंबे या बौने, पीले या हरे आदि। तो साथियों जैसे हम मटर की बात आती है जीव विज्ञान में तो हमें नाम याद आ जाता है किसका? ग्रेगर जॉन मेंडल का। मेंडल जी का नाम याद आ जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो जॉन मेंडल होंगे।
अगला सवाल देखेंगे, नीचे दिए गए किस एक राज्य के ग्रामीण लोग अपने ढालू छत वाले लकड़ी के मकान मजबूत बांस के खंभों पर धरती से तीन से साढ़े तीन मीटर की ऊंचाई पर बनाते हैं। तो इसका जो सही जवाब है असम, उड़ीसा, राजस्थान और लद्दाख। तो ऑप्शन में देख रहे होंगे आप, इसका जो सही जवाब है वो है असम। असम इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के मानचित्र में दिल्ली की स्थिति के सापेक्ष गांधीनगर गुजरात की राजधानी और पटना बिहार की राजधानी की दिशाएं क्रमशः है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा साथियों, आप देखते हैं दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम, उत्तर पूर्व, दक्षिण पश्चिम और दक्षिण पूर्व। इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए फोर्थ, दक्षिण पश्चिम और दक्षिण पूर्व। क्योंकि अगर हम यहाँ पर दिल्ली को मानते हैं तो गांधीनगर गुजरात नीचे और पटना लगभग इस तरफ होगा। तो ये इस तरह से, क्योंकि सॉरी हम्म, इस तरह से देखेंगे हम, यहाँ पूरा पश्चिम हो जाएगा, पूरब पश्चिम और ऊपर हो गया उत्तर और नीचे दक्षिण। तो यहाँ दिल्ली के सापेक्ष में यहाँ नीचे की तरफ ये जो है दक्षिण हो गया, दक्षिण पश्चिम, और इधर हो जाएगा दक्षिण पूर्व। तो इस तरह से यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर हो रहा है वो हो रहा है दक्षिण पश्चिम और दक्षिण पूर्व, इसका सही जवाब होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, आप एक एकीकृत EVS कक्षा के लिए कैसी योजना बनाएंगे? एकीकृत इंटीग्रेटेड EVS क्लासरूम के लिए ऑप्शन में देखेंगे, पहला है विज्ञान और सामाजिक विज्ञान के लिए अलग अध्यापकों का प्रबंध करेंगे, पर्यावरण विज्ञान के लिए अलग अध्यापकों का प्रबंध करेंगे, अलग अध्यापक का प्रबंध करेंगे, एक पाठ में दो या अधिक विषय क्षेत्रों को मिलाएंगे या अलग योजनाओं में सभी विषयों को अलग करेंगे। तो मुझे लगता है इसका जो सही जवाब होना चाहिए सी, एक पाठ में दो या अधिक विषय क्षेत्रों को मिलाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा एन सी एफ 2005 के अनुसार EVS पाठ्यक्रम में सुझाए गए छह विषयों में से एक है? चीज़ें जो हम बनाते हैं और करते हैं, चीज़ें कैसे काम करती हैं, पदार्थ या प्राकृतिक संसाधन। तो इसका जो राइट आंसर है वो है नंबर वन, चीज़ें जो हम बनाते हैं और करते हैं। अगला क्वेश्चन है, उपाख्यान अभिलेखों में क्या नहीं दर्ज करना चाहिए? क्या नहीं दर्ज करना चाहिए? मुख्य रूप से समयग्रस्त स्थितियों की पहचान करना, निर्णय वाले कथनों को लिखना, मजबूती और मजबूतियों और कमजोरियों की पहचान करना, बच्चे की रुचियों और संबंधों आदि की पहचान करना। तो साथियों इसका सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि ए और बी, तीसरा वाला ए और बी।
स्मिता अपने शिक्षार्थियों को कार्य से संबंधित लैंगिक विषमता और रूढ़िवादी छवियों के प्रति संवेदनशील करना चाहती है। तो स्मिता को निम्न में से अपनी कक्षा में क्या करना चाहिए? केवल लड़कों से प्रतिदिन कक्षा को साफ करने को कहें। एक छात्र की माँ को कक्षा में आमंत्रित करें जो ऑटो चालक है। रूढ़िवादी मॉडलों को छात्र में प्रस्तुत करें, छात्रों को प्रस्तुत करें। विभिन्न प्रकार के कार्यों के फ्लैश कार्ड दिखाएँ। तो मुझे लगता है इसका जो सही जवाब होना चाहिए टू, एक छात्र की माँ को कक्षा में आमंत्रित करे जो ऑटो चालक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पुनीत ने अपनी कक्षा पाँच के शिक्षार्थियों को मानव शरीर की एक रूपरेखा दी और उन्हें भोजन विषय पढ़ाने से पहले पाचन तंत्र को बनाने को कहा। तो पुनीत चाहता है अच्छे ड्राइंग कौशलों वाले शिक्षार्थियों की पहचान करना, पाचन की प्रक्रिया पर शिक्षार्थियों का मूल्यांकन करना, परीक्षण करना कि शिक्षार्थी नामांकित आरेख बना सकते हैं, पाचन से संबंधित शिक्षार्थियों के विचारों को प्राप्त करना। तो डी ऑप्शन मुझे सही लग रहा है, सॉरी डी ऑप्शन मुझे काफ़ी सही लग रहा है, फोर्थ। तो इसका राइट आंसर फोर्थ होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से क्या रचनात्मक आकलन के संबंध में सही नहीं? रचनात्मक आकलन के संबंध में इसको छात्रों की प्रगति की निगरानी करनी चाहिए, इसको छात्रों की प्रगति की निगरानी, छात्रों की प्रगति की निगरानी करनी है। बच्चे के सीखने की कोई भी जानकारी रचनात्मक आकलन में मदद कर सकती है। रिपोर्ट कार्ड के प्रत्येक तिमाही में इसकी सूचना दी जानी है। अधिगम को सुदूर, सुदृढ़ करने के लिए यह अध्यापक को समय पर कार्रवाई करने में मदद करती है। तो इसका सही जवाब मुझे लगता है तीसरा होना चाहिए, क्योंकि रिपोर्ट कार्ड में प्रत्येक तिमाही में इसकी सूचना दी जानी, क्योंकि हमें नहीं बताना है। सवाल है निम्नलिखित में क्या रचनात्मक आकलन के संबंध में सही नहीं, जो सही नहीं है तो तीसरा इसका ऑप्शन सही हो जाएगा। तो साथियों ये रहा आपका EVS का पेपर। आप लोग कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ कि आपको, आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, और कहीं पर भी अगर आपको डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर लिख करके दें। Thanks for watching, see you again very soon, till then good bye.